अगर आप सोच रहे हैं कुछ ऐसा नाश्ता बनाया जाए जो टेस्टी हो, हेल्दी हो, कम ऑयल में बनके तैयार हो जाए और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आए, तो ये रेसिपी आपके लिए बेस्ट रहेगी। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए आपको चाहिए मूंग दाल। मैंने आधा कप मूंग दाल को अच्छी तरीके से धोकर 4 घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। अब मैंने इस दाल का पानी निकाल दिया है और 2-3 बार इसे और धो लिया है। आप देख सकते हैं दाल अच्छे से फूल कर तैयार है। जब मैं इसे तोड़ रही हूँ तो ये इजीली टूट रही है। तो इसी तरह की सोक की हुई दाल हमें चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपको एक मिक्सी का जार लेना है और इसके अंदर आपको ये दाल डाल देनी है। और अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ 2 हरी मिर्च, इन्हें रफली कट करके डाला है। और साथ ही इसमें जा रहा है 2 इंच अदरक। अदरक आप इसमें ज़रूर डालिएगा, अदरक का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा पानी डालें, 2 से 3 टेबल स्पून के करीब पानी डालें, बस ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और ढक्कन लगाकर दाल को अच्छे से पीस कर आप तैयार कर लें। तो यहाँ पर जो दाल है ना, उसे मैंने थोड़ा सा दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं किया है इसे। तो बस अब ये जो दाल का बैटर है इसे एक बोल में आपको निकाल लेना है। तो यहाँ पर मैंने दाल को ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें डाल दें आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, 1/4 चम्मच इसमें जा रहा है हल्दी पाउडर, इसमें हम डालने वाले हैं आधा चम्मच नमक। और इस नाश्ता में अच्छा क्रिस्प लाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है 1 चम्मच चावल का आटा। अब इसे बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। अब आप इसे बहुत ही अच्छे तरीके से इस तरह 2 से 3 मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में फेंट लें। इससे दाल थोड़ी फ्लफ़ी हो जाएगी। और अब यहाँ पर फेंटने के बाद आप इसे 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें रेस्ट पर। तब तक हम चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। तो यहाँ हम एक मसाला तैयार करें। इसके लिए गैस पर एक पैन रखें, इसमें 1 चम्मच साबुत धनिया डालें, 1 चम्मच इसमें साबुत सौंफ डाल दें, आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, आधा चम्मच राई। अब आप सभी मसालों को लो फ्लेम पर थोड़ा सा भून लीजिए। मसालों का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा इन्हें ऐसे रोस्ट कर लेना है। और अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ 4 लहसुन की कलियाँ और इसमें जा रहा है 2 चम्मच नारियल। जो सूखा नारियल होता है ना, जिसे गोला या खोपरा बोला जाता है, उसे ही मैंने घिस कर डाला है। आप चाहें तो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी ले सकते हैं। 2 पिंच इसमें हींग डाल दिया है। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, 1 मिनट के लिए इसे अच्छे से भून लेंगे। और बस अब आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। और ये जो मसाला है इसे अब आप पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब ये मसाला ठंडा हो चुका है तो मैंने इसे एक मिक्सी के जार के अंदर डाल दिया है। 1 चम्मच इसमें जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच इसमें डाल दिया है चाट मसाला। इसमें जा रहा है 1/4 चम्मच नमक। चाट मसाले में भी नमक होता है, इसलिए नमक मैंने कम डाला है। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे पीस कर कर लेंगे तैयार। तो ये देखिए हमने बहुत ही बढ़िया सा मसाला तैयार कर लिया है। इस मसाले का इस्तेमाल हम करने वाले हैं अपने इस nashta में। ये मसाला हमारे nashta के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। अब यहाँ पर इस बैटर को रखे हुए 5 मिनट हो चुके हैं। बैटर अच्छे से तैयार है। इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है, जिससे इसका टेस्ट बढ़ेगा और जो nashta है वो दिखने में भी अच्छा लगेगा। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद बैटर पूरी तरह हो चुका है तैयार। अब गैस पर मैंने एक पैन रखा है, इसे ऑयल या घी लगाकर आपको ऐसे चिकना कर लेना है। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। जब ये पैन थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इस ऑयल को आप किसी कॉटन के कपड़े या टिश्यू पेपर से ऐसे पोंछ दें। फ्लेम एकदम लो रखें और अब आपको एक लैडल भर के बैटर डालना है और हल्के हाथों से ऐसे लैडल को घुमाना है। इसे बहुत ज़्यादा मोटा मत रखिएगा। अब आपको इस तरह इसे बनाने के बाद फ्लेम कर देना है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर बनाएंगे तो अच्छा क्रिस्प बनेगा। अब ये देखिए साइड से आप थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और अब इसे मीडियम फ्लेम पर सिकने दें। और थोड़ी देर में देखिए ऊपर से ये ड्राई हो गया है, किनारे हमें ब्राउन से दिखाई देने लगे हैं। तो बस इसे ऐसे पलट दें, आसानी से ये पलट जाएगा। और पलट कर दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा हम इसे सेक लेते हैं। कलर देखिए बहुत ही बढ़िया आया है और दिखाई दे रहा है बहुत अच्छा क्रिस्प आ गया है। थोड़ी देर दूसरी तरफ से मीडियम फ्लेम पर सेक लिया है। अब मैं इसे फिर से पलट देती हूँ। अब यहाँ मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ थोड़ा सा टमाटो सॉस। अगर आप टमाटो सॉस पसंद नहीं करते तो ग्रीन चटनी या रेड चटनी लगा सकते हैं, या फिर आप पिज़्ज़ा सॉस वगैरह भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़े से बारीक कटे हुए मैंने टमाटर डाल दिए हैं। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, पत्ता गोभी वगैरह भी डाल सकते हैं। अब जो मसाला हमने बनाकर रखा हुआ था वो हमें लेना है और इसके ऊपर ये मसाला डाल देना है। आप यहाँ पर 1 चम्मच के करीब ये मसाला इसके ऊपर डाल दीजिए। और अब आपको क्या करना है, ये अच्छी तरीके से सेक चुका है तो इसे ऐसे फोल्ड कर देना है। एकदम क्रिस्पी बना है और खाने में ये सुपर टेस्टी है। ये जो मसाला हमने इसके ऊपर डाला है ये इसे और भी ज़्यादा मज़ेदार बना देता है। अगर आप डोसा खाने के शौकीन हैं तो ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी, तो इसे बनाएं और सबको खिलाएं। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। है ना बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा, तो इसे ट्राई करना तो बनता ही है।